Welcome back to the channel guys. आज हम आपको बताने वाले हैं कि case study कैसे बनाई जाती है। यहाँ पे मैंने एक लैंडमार्क केस का बना रखा है, Maneka Gandhi versus Union of India, और यहाँ पे उसका नाम, पहले तो आप हेडिंग लिख दो जिस केस पे बनाने वाले हो। case study मैंने यहाँ पे लिख दिया था कि आपको समझ में, और यहाँ पे उसका जो नंबर है वो आप लिख देना जो उस केस का नंबर है। आगे हमें क्या करना है, तो हमें चार पार्ट्स में डिवाइड कर देना है। क्या पहले फैक्ट्स हम लिखेंगे, फिर इशू लिखेंगे, फिर जजमेंट। और जजमेंट होगा उसके अंदर दो चीज़ें, कोर्ट ने क्या ऑब्जर्व किया और क्या डिसीजन या फिर जब फाइनल जजमेंट दिया तो क्या दिया जजमेंट वो देखेंगे, और उसका इफेक्ट क्या है, उसके कारण क्या चेंजेस आए, तो ये हम देखने जा रहे हैं। तो सबसे पहले हम लिखते हैं facts of the case. Facts of the case को आप शॉर्ट पॉइंट्स में भी लिख सकते हो, तीन चार जितने पॉइंट्स में आप अपनी पूरी बात बता रहे हो, पर कोशिश करो छोटे में ही बता पाओ, जैसे मैंने तीन पैराग्राफ में बताया है। फैक्ट्स ऑफ केसेस में हम डालते हैं कि क्या सीन है, क्या स्टोरी क्या है पूरी, ठीक है। फिर आता है हमारे सामने, देखो हमने दूसरा क्या देखा था, इशू। इशू मतलब इस केस में प्रॉब्लम क्या है, तो इस इस केस में था कि whether right to go abroad is a part of is a part of right of personal liability under article 21। तो ऐसे आप इशू ऑफ द केस, इस केस के क्या इशू है वो ट्रांसफॉर्म यहाँ पे मतलब फॉर्म कर सकते हो, ठीक है। ये भी छोटे में ही आपको करना होता है क्योंकि ज़्यादा लंबा नहीं बनाना होता हमें case study. तो ये देखो मैंने अपने कॉलेज के लिए एक बना रखा है, यहाँ से लेके ये और ये यहाँ पे ख़त्म। तो ऑलमोस्ट आपको भी इतना ही बनाना होता है, एक आइडियल टाइम, आइडियल पेजेस इतने ही लगते हैं और इतने भी वर्ड्स में आ जाता है, ठीक है। अब हम देखते हैं इसके बाद क्या था। तो तीसरा हमारा क्या था, जजमेंट। जजमेंट के अंदर कोर्ट ने क्या ऑब्जर्व किया केस के अंदर, और क्या मतलब कौन से केसेस लगेंगे, क्या होगा, ये सब चीज़ें कोर्ट ऑब्जर्व करता है। और नेक्स्ट इसके बाद कोर्ट ने क्या दिया डिसीजन, और फाइनल डिसीजन अगर वो केस चल रहा है तो डिसीजन ही देंगे, डिक्री आएगी, लेकिन अगर फाइनल लास्ट वर्डिक्ट आता है तो उसे हम जजमेंट कहते हैं, ठीक ठीक। तो उसके बाद हमारा यहाँ पे आ गया, देखो इशू के बाद क्या था, जजमेंट। तो ये आ गया हमारे यहाँ पे जजमेंट। इसके अंदर आपको लिखना होगा कि जो कोर्ट को लगता है डिसीजन कोर्ट ने किस बेसिस पे लिया है। यहाँ पे देखो to the extent to the section to which section 10, ये देखो सेक्शन सब लिखे हुए हैं यहाँ पे, जनरल पब्लिक इंटरेस्ट, ये कोर्ट ने ऑब्जर्व किया और फिर अपना जजमेंट दिया इसके अंदर कि प्रोसीजर प्रैक्टिस इज वर्स्ट। तो ये क्या है, ये उन्होंने जजमेंट दिया है, ठीक है। तो ये मैंने यहाँ पे लिख दिया। अब इसके कारण इफेक्ट्स क्या हो गया, a new doctrine of post decision theory was evolved. तो एक डिसीजन इवॉल्व हो गई और उसी को लेके आगे एक जुडिशियल प्रेसिडेंट की तरह हम उसे देखेंगे आगे हर केसेस में उसको एक एग्जाम्पल की तरह देखेंगे कि अगर उसमें हुआ है तो ऐसा केस अगर आगे आता तो वहाँ पे भी होगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने इस केसेस में ये जजमेंट दिया था। तो उम्मीद करता हूँ आपको छोटी सी चीज़ समझ में आ गई। फिर से एक बार देख लेते हैं, हेडिंग, उसका नंबर, फिर facts of the case, case में क्या लिखा गया शॉर्ट एंड ब्रीफ में आप पॉइंट्स में बता सकते हो, फिर issue of the case, case का इशू क्या है, प्रॉब्लम्स क्या क्या है, जजमेंट, कोर्ट को क्या ऑब्जर्व किया और कोर्ट ने क्या फिर उनके बेसिस पे जजमेंट दिया, मतलब फाइनल डिसीजन क्या है कोर्ट का, जजमेंट कहते हैं उसे। फिर आता है इफेक्ट, उसके बाद से क्या क्या चीज़ें होने लगी, तो आर्टिकल 1459 law is prescribed procedure for deriving of personal personal liability to fulfil the requirement of an article. तो ये सब चीज़ें कोर्ट ने ऑब्जर्व किया और उसके बाद से इफेक्ट में आ गया और ये सब माने जाने लग गया। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आएगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।